आप इसराइल की मदद करें हम आपकी देखवाल करेंगे नहीं तो मोसाद चीफ ने क्या इंटरनेशनल क्रिमिनल कोल्ट को दे दी है धमकी जानेंगे क्या है मामला तो वहीं दूसरी तरफ सिरलंका में भारत भूरा खजाना उठा रहा है लेकिन अमेरिका और चीन दोनों की ह नजर है जियो पॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ आये जानते हैं इन खवरों को विस्तार से इसराइल की विदेशी खुफिया एजेंसी मोसाद के पुरू परमुख ने कथी तोर पर अंतरराष्टी आपरादिक अदा जक फतो बेसंदा के साथ योशी कोहिन के गुप्त संपर्क कबजे वाले फलिस्तिनी छेतरों में कतित युद्ध अपरादों और मानावता के खिलाप अपरादों की आपचारी जान सुरू करने और उनके निर्ने से पहले के वर्सों में हुए थे ये खुलासा तब हुआ ह जब बेसंदा के उत्रादिकारी करीम खान ने घोसना की कि वो गाजा युद में इसराइल के आचरन पर इसराइली परदान मंतरी बेंजामीन नेतन याहु के लिए गिरफतारी की वारंट की मांग कर रहे हैं नेतन याहु और उनके रच्छा मंतरी योग गिलेंट के साथ साथ हमास के तीन नेताओं की गिरफतारी वारंट के लिए आई सी सी के प्री ट्राइल चेंबर में आवेदन करने के अब योचक के फैसले का इसराइल के सैन्य और राजनितिक प्रतिश्टान को लंबे समय से ओप्रेशन में कोहेन की वैक्तिगत भागीदारी तब हुई जब हो मोसाद के डाइरेक्टर थे एक वरिष्ट इजराइली अधिकारी के अनुसार उनकी गतीवदियों को उच्छ अस्तर पर अधिकरित किया गया था और अदालत ने सैन्य कर्मियों के खिलाप मुकदमा चल वैक्ति करना था जो इजराइल की मांगों में सहीयोग करें और इजराइल में अपने आप में एक राजनीतिक टाकत के रूप में उभर रहे थे उन्होंने अदालत को कमजोर करने के लिए देश द्वारा लगभग एक दसक लंबे अभियान में मोसाद की भागीदारी का व बेसोंडा ने ICC के वरिष्ट अधिकारियों के एक छोटे समोग को कोहिन के वैभार और लगातार बढ़ती धमकी भरी परकृती के बारे में जानकारी दी थी उनमें से तीन सरोत इस मामले के बारे में ICC को बेसोंडा के उपचारी खुलासे से परचित थे उन्होंने कहा कि कोहिन ने उन पर ICC के फलिस्तीन मामले में आपराधिक जाच आगे नहीं बढ़ाने के लिए कई बार दवाब डाला था ICC अधिकारियों के साथ साजा किये गए एकाउंट्स के उन्सार उन पर आरोप है कि उन्होंने बेसोंडा कहा था कि आपको हमारी मदद करनी चाहिए और हमें आपकी देखवाल कर देने देनी चाहिए आप उन चीजों में सामिल नहीं होना चाहेंगे जो आपकी या आपके परिवार की सुरच्छा समझवता कर सकती है कोईन की गतिविदियों के बारे में जानकारी देने वाले एक वेक्तिनी कहा कि उसने बेसोंडा को डराने और परभावित करने के आंततह और सफल परियास के हिस्से के रूप में उसके खिलाफ ग्रिनित रननीती का इस्तेमाल किया उन्होंने उसके वेभार की तुलना के बाद इसराइली अधिकारियों ने अभियोजक को बदनाम करने के लिए सामागरी का उपयोग करने का प्रयास किया बहुत सारी चीजें यहां पर इसराइल को लेकर कही जा रही है अब यह कितना सच है यह कहना मुश्किल है पर हाँ ICC इसराइल के खिलाफ एक आरेश्ट व को हासिल करने की कोशिस में लगा हुआ है और यहां कहा जा रहा है कि कई सारे ऐसे देश हैं जो इस वक्त चाह रहे हैं कि वो भी ग्रेफाइड को हासिल करें और UAE ये भी भारत का पार्टनर बन रहा है critical minerals में graphite चुकी भारत के लिए काफी महतपूर्ण है क्योंकि भारत battery बनाना चाह रहा है EV के market में उतर रहा है और भारत चाह रहा है कि स्रिलंका के साथ graphite को लेकर एक बड़ा समझोता हो जाए और एक block में entry मिल जाए स्रिलंकन graphite को माना जाता है दुनिया के सबसे सुध ग्रिफाइड में से एक इसमें 98% कारवन कंटेंट होता है भारत इसके अलावे और भी कई देशों के साथ बाचित कर रहा है जैसे Republic of Congo, Tanzania, South Africa पर यहाँ पर स्रिलंका वाले केस में दिक्कत ये है कि ऐसा ही चाइना भी चाह रहा है और ऐसा भी अमेरिका भी चाह रहा है अब यहाँ दो और देश आ गए है और आपको बता दें ऐसा नहीं है कि अमेरिका की भागिदारी सिरलंका में नहीं बढ़ रही है अमेरिका की भी भागिदारी सिरलंका में बढ़ रही है पर एक और यहां पर देश जुडाया है और वो देश है फ्रांस कहा जा रहा है कि फ्रांस भी यहां इस ग्रेफाइड को लेकर काफी दिल्चस्वी ले रहा है फ्रांस भी चाहता है कि सिरलंका के ग्रेफाइड में उस यहां पर भारत की भी परिच्छा हो जाएगी कि चाइना, अमेरिका, भारत, फ्रांस, चार देस हैं, जो इस वक्त सिरलंका के ग्रेफाइट डिफोजिट को हासिल करना चाते हैं। और ऐसे में सिरलंका क्या भारत के साथ डील फाइनल करता है या नहीं करता है। ये चीजें देखने को मिलेगी तो सच निकल कर सामने आएगा अलाकि ऐसे माना जाता है कि सिरलंका भारत के साथ ये डील करेगा इसलिए ये डील करेगा क्योंकि भारत ने काफी मदद की है और काफी मदद कर रहा है बात करें भारत की कमपनिया तो भारत की कमपनिया इस वक्त चारों ही तरफ इस तरीके के critical minerals की खोज कर रही है इसी के तहट भारत ने lithium को लेकर अर्जेंटीना के साथ agreement किया इसी को लेकर अफरीका में भी भारत entry ले रहा है काबिल जो की भारत के द्वारा बनाई गई संस्था है इस वक्त critical minerals पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है अलाकि दुनिया के बहुत सारे देश हैं जो इस वक्त critical minerals पर ध्यान दे रहे हैं देर आए दुरुस्त आए इन सब में बाजी अगर किसी ने मारी है तो वो मारी है चाइना ने क्योंकि चाइना समझ चुका था आने वाला समय critical minerals का है और अभी का सीन ये हो गया है कि दुनिया भर के देश गुटबंदी भी कर रहे हैं ताकि उन्हें मिलता रहे इस मामले में फाइदा इसक्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं European Union और Australia इन दोनों ने आपस में एक contract sign किया है और इस MOU के अनुसार ये दोनों ही देश critical minerals में एक दूसरे का साथ देंगे वही एक और ग्रूप बनाया गया MSP जिसके द्वारा दुनिया भर के देशों को जोड़ा गया है जिसमें एक भारत भी है और ये कहा गया कि इन देशों के बीच में जो भी minerals मिनेंगे critical minerals उसको लेकर आपस में समझोता किया जाएगा आपस में अगर किसी तरीके की कमी होगी तो उसे पूरा किया जाएगा भारत की entry इसमें होने के बाद यही माना गया कि ये बहुत महतपूर्ण कदम है और भारत को यहाँ पर एक बड़ी बढ़त मिली है वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़बर के आप